हेलो दोस्तों, मैं उमेश कुमार, आप देख रहे हैं IC news YouTube channel. दोस्तों, आप अगर Mobile लेने का सोच रहे हैं और आपका बजट है तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, तो उसी रेंज में हम दो Mobile आपको दिखाने वाले हैं और आपको क्या इसमें अंतर है आपको सारे चीज़ इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। आप वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखें तो ही आपको ये समझ में आएगा और आप इसे समझ पाएंगे किस Mobile को आपको लेना है। तो दोस्तों, आप जैसा कि आप देख पाएंगे यहाँ पर हमने Realme 3 Pro और Redmi Note 7 Pro दोनों को हम इस वीडियो में अंतर बताने वाले हैं। दोनों का सेम रेट है तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो इसमें आप चाहेंगे तो अपने ज़रूरत के हिसाब से कोई भी सेट को आप पसंद कर पाएंगे और उसे ख़रीद पाएंगे। तो दोस्तों, जैसा कि यहाँ पर देख पाएंगे कि ये दोनों सेट है जिसमें आपको बेहद ही खूबसूरत लुक देखने को मिल जाता है और बेहद ही शाइनिंग आपको मिल जाता है दोनों Mobile में। और जैसा यहाँ पर आप देख पाएंगे तो दोनों का जो साइज़ है, जो Display का साइज़ है, दोनों का सेम है और जो ram है, ram भी आपको सेम मिलेगा, इंटरनल स्टोरेज भी आपको सेम मिल जाता है। तो दोस्तों चलिए हम आपको दिखाते हैं इसमें क्या-क्या अंतर है, इसमें Camera कौन सा अच्छा है, कौन सा Mobile का Camera अच्छा है, किसका Charger अच्छा है और किसका Battery बैकअप ठीक है, वो सारा चीज़ आपको इस वीडियो में मिलेगा। दोस्तों, इससे पहले का वीडियो आपने नहीं देखा तो In दोनों का अनबॉक्सिंग वीडियो अलग-अलग बना हुआ है, वो वीडियो को आप देख लेंगे, डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो आप मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं कि Realme 3 Pro और Redmi Note 7 Pro में क्या अंतर आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको Realme 3 Pro और Redmi Note 7 Pro दोनों के सिम स्लॉट में आपको अंतर नज़र आएगा। जैसे कि आप देख पाएंगे Realme 3 Pro में आपका डुअल सिम लगेगा, प्लस आप एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। लेकिन Redmi Note 7 Pro में आप डुअल सिम लगाएंगे तो आप मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते हैं। अगर आप एक सिम लगाते हैं तो आप एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। तो इस तरह से आपको सिम स्लॉट में आपको अंतर नज़र आएगा दोनों Mobile पे। अब देखिए यहाँ पर आपको ram दिया गया है, ram आपको दोनों Mobile में सेम मिल जाता है और इंटरनल स्टोरेज भी आपको सेम मिल जाता है। ram इसमें आप देख सकते हैं कि चार जी बी आपको ram मिल जाता है और चौंसठ जी बी का आपको स्टोरेज मिल जाता है। तो दोस्तों, आपको तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में दोनों Mobile में आपको सेम ram और इंटरनल स्टोरेज आपको मिल जाता है। बाद में अगर आपका ये Price है जो कम अधिक हो सकता है। तो चलिए इसके आगे और क्या अंतर है आपको दिखाते हैं।
दोस्तों आगे देख सकते हैं कि इसमें आपको जो Realme 3 Pro है इसका Battery आप देख सकते हैं चार हज़ार पैंतालीस एम एच आपको मिल जाता है और वही आपको battery Redmi Note 7 Pro में चार हज़ार एम एच का Battery मिलता है। तो इस तरह से आपको Realme 3 Pro में आपको सबसे ज़्यादा Battery मिल जाता है, जिससे आपको Battery बैकअप ज़्यादा मिल सकेगा। तो दोस्तों इस तरह से आप Battery बैकअप के मामले में आप चेक कर पाएंगे कि कौन सा Mobile आपको अच्छा लगेगा। दोस्तों अगर Display का बात करें तो यहाँ पर आपको दोनों Mobile में आपको फुल एच डी Display मिल जाता है, वो भी छः पॉइंट तीस इंच का आपको Display मिल जाता है। तो इस तरह दोनों का Display आपको सेम मिलेगा। अब Charger केबल आप देख सकते हैं दोस्तों, तो Realme 3 Pro में आपका जो Charger का केबल मिलेगा माइक्रो यूएसबी केबल रहेगा और जो Redmi Note 7 Pro में यूएसबी टाइप सी का केबल आपको मिलेगा। इसमें आपको दोनों अलग-अलग केबल मिलता है। और Charger आप देख सकते हैं, जो Charger का एडेप्टर होगा Realme 3 Pro में आपको पाँच वोल्ट चार एम्पियर का रहेगा, जो सबसे ज़्यादा चार्ज करने की क्षमता रखता है। और जो Redmi Note 7 Pro में है आपको पाँच वोल्ट दो एम्पियर का मिलेगा, जो उसके मामले में आपको कम चार्ज करेगा। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, आपको Realme 3 Pro में आपको हेवी Charger मिल जाता है, जिससे आपका Mobile जल्दी चार्ज हो पाए और ज़्यादा देर टिक पाए। दोस्तों Camera की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकेंगे, अगर आपको सेल्फी Camera पसंद है तो आप जो Realme 3 Pro को ले, और अगर आप चाहते हैं कि आपका रियर Camera पसंद है आपको तो उसके लिए आपको Redmi Note 7 Pro लेना होगा। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पाएंगे Realme 3 Pro में आपको 16 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल का आपको डुअल रियर Camera मिलता है, प्लस आपको 25 मेगापिक्सल फ्रंट Camera आपको मिल जाता है। वहीं पर ही आप देख सकेंगे जो Redmi Note 7 Pro है उसमें आपको अड़तालीस प्लस पाँच मेगापिक्सल का आपको रियर Camera मिल जाता है, प्लस तेरह मेगापिक्सल का आपको फ्रंट Camera आपको मिलेगा। दोस्तों जैसा कि यहाँ पर आप देख पाएंगे गोरिल्ला ग्लास आपको दोनों Mobile पे मिल जाता है, लेकिन जो Realme 3 Pro है उसमें आपको गोरिल्ला ग्लास स्क्रीन पे मिलेगा और जो Redmi Note 7 Pro है उसमें आपको गोरिल्ला ग्लास आपको स्क्रीन में भी मिलेगा और बैक साइड में भी आपको मिल जाता है। यानी कि दोनों साइड आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन आपको मिल जाता है। दोस्तों इस तरह से आपको दोनों Mobile में कुछ अंतर आपको देखने को मिल जाएगा। जो मेन मेन पॉइंट है हमने आपको बता दिए हैं। अगर आपको इसके बारे में पूरा डिटेल या पूरा विस्तार से आपको जानना है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और दोनों वीडियो का आप देख लेंगे। दोनों को अलग-अलग वीडियो बना हुआ है, उसे आप देख लेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें। दोस्तों आप चाहते हैं कि आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहेगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि आपको नए अपडेट मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.